ऑलराइट, तो आज हम लोग शुरू करने वाले एक नया क्वेश्चन जो कि होने वाला है Square of sorted array. ठीक है, तभी ये क्वेश्चन आपको मिल जाएगा कहाँ पे, लीट कोड पे मिल जाएगा। ठीक है, तो लीट कोड पे आपको इसको प्रैक्टिस करनी है। मैं आपको बताता हूँ क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन ये बोल रहा है कि आपके पास एक एरे है। ठीक है, अभी एरे में नेगेटिव एलिमेंट्स भी हो सकते हैं, पॉजिटिव एलिमेंट भी हो सकते हैं, ये आपको इनपुट में दिया होगा। आपको आउटपुट में क्या बताना है, आपको आउटपुट में इनका Square करना है और Square करके जो भी आंसर आएगा उसको sorted array में आपको बताना है। ठीक है, तो Square करो उसका तो क्या पच्चीस आएगा, सिक्सटीन आएगा, नौ, ज़ीरो और चार। ठीक है, अब इसी को जो सॉर्टेड करके आपको रिटर्न करना है, तो सॉर्टेड करोगे तो आप ज़ीरो होगा, फोर होगा, नाइन होगा, सिक्सटीन होगा और ट्वेंटी फाइव होगा। तो इसको आपको रिटर्न करना है। इतना ही क्वेश्चन है। सारे एलिमेंट्स का Square करना है, जो आंसर आएगा उसको सॉर्ट करना है और क्या कर देना है, रिटर्न करना है। कैसे करेंगे, तो करने के लिए सिंपल ये तरीका है कि हम पहले क्या करें, सबको Square कर दें, एक दूसरा ही हम क्या बना दें, एरे बना दें, फिर इसमें हम सॉर्ट फंक्शन लगा दें। सॉर्ट फंक्शन जो होता है वेक्टर डॉट बिगिन वाला और वेक्टर डॉट एंड वाला, है ना। पर हम इससे जब करेंगे तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है, इसकी होती है order of n log n, है ना। तो दिक्कत हो जाएगी, हमको करना है ऑर्डर ऑफ एन स्पेस में, ऑर्डर ऑफ एन टाइम में। तो कैसे करेंगे आ, इसके बारे में चलो डिस्कस करते हैं हम लोग। अब इसको हम करेंगे टू पॉइंटर मेथड से। ठीक है, टू पॉइंटर मेथड से, टू पॉइंटर मेथड से इसको डिस्कस करेंगे। अभी टू पॉइंटर मेथड क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, करना कुछ नहीं है, जो आपके पास ओरिजिनल एरे था इसको ले लेते हैं। आ, मैंने पूरा एरे को ले लिया। आपको क्या करना है, जो नया एरे आपको बनाना है ना, जो नया वेक्टर आपको बनाना है, उस वेक्टर को आप क्रिएट कर लो। ये रहा आपका वेक्टर या एरे, जो भी आप बोलना चाहो उसको। ठीक है, आपने ये बोल दिया। अब हम ये इंडेक्सिंग में कर देते हैं ज़ीरो वन टू थ्री। हमको रिटर्न भी क्या करना है, दूसरा एरे रिटर्न करना है, तो ज़ीरो वन टू थ्री ये मैंने बना दिया। अब क्वेश्चन में ये आपके पास इनपुट है, ये आपके पास ना आंसर होगा, यही आंसर है जो अभी कुछ नहीं है, हमको ये आंसर रिटर्न करके देना है ये वाला। तो कैसे करेंगे, आप एक वेरिएबल शुरुआत में रखो और एक वेरिएबल लास्ट में रखो। ठीक है, इसको रखो और एक वेरिएबल ना आप इस पे रखो, किस वाले पे, आंसर वाले वेरिएबल पे, आंसर वाले वेक्टर पे। अब आपको क्या करना है, आपको आई और जे इन दोनों से वैल्यू वन वैल्यू टू निकालनी है। यानी कि वैल्यू वन क्या होगा, वैल्यू वन होगा जो एरे ऑफ आई है ना, उसका Square निकालना है आपको। एरे ऑफ आई मान लो उससे एक्स आंसर आता है, और वैल्यू टू इससे आपको क्या निकालना है, एरे ऑफ जे, जो जे पे है, जो जे पर है, इसका आप कौन से निकालना है, लेटेस्ट से वाई। और आपको चेक करना है कि कौन बड़ा है। ठीक है, एक्स बड़ा है कि वाई बड़ा है। आपको बोलना है कि अगर आपका x is greater than Y, अगर आपका एक्स बड़ा है यानी कि आपकी वैल्यू वन बड़ी है, यानी कि आपका आई वाला बंदा बड़ा है। ठीक है, अगर आपका आई वाला बंदा बड़ा है तो इसी का Square करो, यानी कि वैल्यू जो वन निकाली है इसको एंड में डाल दो। कहाँ पे डाल दो, एंड में, और एंड कहाँ पर है, के पे, तो इसको एंड में डाल दो। तो मैंने पच्चीस को यहाँ डाल दिया। और आपने एक चीज़ गौर करी होगी कि मैंने किसको डाला है, मैंने भाई जिसकी वैल्यू ज़्यादा है, यानी कि आई वाले इंडेक्स जो जहाँ पे आई है उस वाले एलिमेंट की वैल्यू ज़्यादा है, है ना, इसके, इसका Square ज़्यादा है तो इसको मैंने डाला और इसी आई को मैं आगे मूव कर दूंगा, ठीक है, इसी आई को मैं मूव कर दूंगा। अब फिर सेम काम करना है, आई और जे, एक का वैल्यू हम माइनस फोर, एक का वैल्यू हम टू, और साथ साथ ना के भी बढ़ाते चलना, के यहाँ पे आ गया। अब हमको क्या करना है, ये हमारा फोर और टू, एक का आंसर आ रहा है सोलह, फोर का माइनस फोर का Square सोलह, एक का आ रहा है चार, बड़ा कौन है सोलह, सोलह बड़ा यानी कि ये वाली वैल्यू बड़ी है, ये वाली वैल्यू बड़ी हुई है यानी कि इसको के वाली पोजीशन पर डाल दो, इसके Square को के वाली पोजीशन पर डाल दो, के वाली पोजीशन पर डालोगे तो इसका आंसर आएगा सोलह, और आई बढ़ाओ और के बढ़ाओ, ठीक है, आई बढ़ाओ और के बढ़ाओ। अब फिर से आई इसको चेक करो, इसको चेक करो, आई वाले को चेक करो, जे वाले को चेक करो, किसका Square ज़्यादा है, नौ ज़्यादा है कि चार ज़्यादा है, इसका Square क्या नौ, इसका Square करो चार, नौ बड़ा है कि चार बड़ा है, सिंपल सी बात है नौ बड़ा है, नौ बड़ा है मतलब आई बड़ा है, आई बड़ा है मतलब कि आई वाले वैल्यू जो है इसका Square यहाँ डाल दो, इसका Square के वाली पोजीशन में डाल दो, के अभी आपका यहीं पर ही है तो यहाँ पे, ठीक है, जिसको डाला, जिसको डाला उसको आगे बढ़ा दो, आई को आगे बढ़ाओ और के को, के तो पीछे चलता रहेगा, ठीक है। अब आई और जे, आई और जे, आई पे क्या है जीरो, के पे क्या है, जे पे क्या है टू, एक का Square है जीरो, एक का है Square फोर, किसकी वैल्यू बड़ी है, जे की वैल्यू बड़ी है आपकी बार, तो जे वाली वैल्यू कहाँ डाल दो, के में डाल दो, यानी कि टू का Square करो फोर। हमने किसको बढ़ाया, हमने किसको डाला, जे को, जिसको डाला है उसी को आगे बढ़ाओ, तो जे को आगे बढ़ा दिया, ठीक है, जे को आगे बढ़ा दिया। अब फिर से आई की और वैल्यू और जे की वैल्यू दोनों के आंसर निकालने, एक का Square आ रहा है जीरो, दूसरे का Square आ रहा है जीरो, एक का जीरो आ रहा है, दूसरे का जीरो आ रहा है, किसकी वैल्यू बड़ी है भाई, किसी की वैल्यू बड़ी नहीं, बराबर ही है। अब बराबर के केस में किसी, किसी भी को ले लो, तो यहाँ पे जीरो डाल दिया मैंने। अब बराबर के केस में मैक्सिमम निकालना है, मैक्सिमम तो जीरो आएगा इसका भी मैक्सिमम, जब इसका मैक्सिमम जीरो आएगा तो मैं बोल दूंगा कि भाई ये वाली वैल्यू जो है उसको आप यहाँ डाल दो और आई को या तो आगे बढ़ा दो या जे को पीछे बढ़ा दो, जो भी है, और आपका के तो पीछे चली जाता है यहाँ पे, एक पीछे फिर आ जाएगा, जबकि आपका यहाँ तक आ जाएगा, ये आपका जो एरे होगा यही आपका आंसर होगा, ठीक है। तो करना कुछ नहीं, आपके कुछ वेरिएबल बनाने, int i is equal to zero, int j is equal to n minus one, ठीक है, लास्ट वाले इंडेक्स पे है, और के भी आपका कहाँ रहेगा, एन माइनस वन इंडेक्स पे चलेगा। आपको ऐसे चलाना है कि वाइल जब तक चलो, जब तक आपका आई जो है छोटा या बराबर भी हो सकता है, ठीक है, बराबर भी हो सकता है क्योंकि एक जगह भी आ सकते हैं, जब तक जे के बराबर है, ठीक है। तो जब तक छोटा है या जब तक बराबर है, तो आपको वैल्यू वन वैल्यू टू निकालनी है बस। तो int value one is equal to array of i into array of i, ठीक है, और इंट वैल्यू टू निकाल लो आप, वैल्यू टू कैसे निकालोगे, array of j into array of j. तो इससे आपने Square निकाल लिया। अब आपको चेक करना बड़ा कौन है, अगर वैल्यू वन बड़ी है वैल्यू टू से, इसका मतलब ये है कि आई बड़ा है, और अगर आई बड़ा है, अगर आई बड़ा है तो मैं क्या बोलूँगा, मैं बोलूँगा सिंपली कि आंसर के, आंसर वाला वेक्टर जो है उसके केथ पोजीशन पे क्या डाल दो, वेक्टर वन डाल दो, जो बड़ा है वैल्यू वन डाल दो, वो डाल दो, ठीक है। और क्योंकि वैल्यू वन बड़ा है, वैल्यू वन मतलब आई बड़ा है, आई मतलब आई को प्लस भी कर दो, आई प्लस प्लस, ठीक है, आई प्लस प्लस भी कर दो। एल्स के केस में सिंपल सी बात होगी कि भाई वी टू बड़ा होगा या वी टू बराबर होगा, ठीक है। उस केस में हम बोलेंगे कि आंसर के केथ में वी टू डाल दो और जे को माइनस माइनस कर दो, है ना, जे पीछे आता रहेगा। और सबसे लास्ट में के माइनस माइनस भी करते रहेंगे, के माइनस माइनस, ठीक है। और लास्ट में रिटर्न क्या कर देंगे, आंसर, आंसर को रिटर्न कर देंगे, रिटर्न आंसर, ठीक है। तो ये हमारा कोड हो जाएगा इस चीज़ का, ठीक है। तो आई होप आपको ये कोड समझ में आया, बहुत सिंपल सा है, कुछ खास नहीं है इसमें। पर इसमें हमको ये बात याद रखनी है कि इसमें कौन सा मेथड यूज़ हो रहा है, टू पॉइंटर मेथड यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो आप क्या करो, एक शॉर्ट नोट्स बना लो, शॉर्ट नोट्स बना लो, उसमें क्वेश्चन लिखो और अप्रोच लिख लो टू पॉइंटर मेथड, और थोड़ा बहुत जो है इस चीज़ को लिख लो। और आपका काम ये है कि आपको इस क्वेश्चन को सबमिट करना है कहाँ पे, लीट कोड पे, ठीक है। लीट कोड पे सर्च करोगे ये क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया ये कहाँ से ऑर्डर ऑफ एन कॉम्प्लेक्सिटी में भी हो गया हमारा, ठीक है। तो इस टाइप के सिंपल क्वेश्चन है जो हम डिस्कस करेंगे आगे भी। इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए बाय।